Hello everyone, welcome to my channel. मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का Part 2 है। तो कल हम लोगों ने कुछ वन वर्ड्स पढ़े थे, आज हम अब पढ़ेंगे being unable to pay one's debt, यानी कि किसी के कर्ज को पे करने में काम, मतलब कि अनेबल रहना, ठीक है, इसे कहते हैं, इन्हें इंसॉल्वेंट कहा जाता है। The study of functions of the body, इसके लिए वन वर्ड क्या है? फिजियोलॉजी, ठीक है। That which can not be moved, यानी जो गतिशील नहीं है, उसे कहते हैं immobile. The study of insects, कीटों का अध्ययन, entomology. An office without any work but high pay, जहां पे कोई ज्यादा कोई काम तो नहीं है लेकिन जो पे मिल रहा है वो बहुत हाई है, उसे क्या कहते हैं? साइनेक्योर। फिर है एन एडमायरर ऑफ आर्ट, उसे कहते हैं dilettante. A man having qualities of a woman, यानी कि वो आदमी जिसके अंदर औरतों के गुण हैं, उसे क्या कहते हैं? इफेमिनेट। वर्ड फॉर वर्ड है यहाँ, वर्ड फॉर वर्ड, शब्द के लिए शब्द, वर्बैटिम, ठीक। Wish to do good to others, दूसरों के लिए अच्छा सोचना, benevolence. Whose meaning is difficult to understand, यानी जिसका अर्थ समझना मुश्किल या कठिन हो, उसे कहते हैं एब्स्ट्रस, एब्स्ट्रस, ठीक है। फिर है वे आउट फॉर वाटर और स्टीम, यानी पानी या भाप के लिए कोई जगह, ठीक है, उसे निकलने के लिए, तो उसे क्या कहते हैं? Outlet, O U T L E T. Want of sleep, सिर्फ और सिर्फ सोने का मन हो, ठीक है, सोने की चाहत, इसे कहते हैं इंसोमनिया। फिर usual behaviour of a social group, ठीक है, मतलब कि किसी समाज का एक पर्टिकुलर कोई व्यवहार कह सकते हैं या फिर कोई एक, मतलब कि एक पर्टिकुलर ट्रेडिशन, तो उसे क्या कहेंगे? कस्टम, ठीक है। फिर use of mild words in place of words required by truth, यानी सत्य तो बताना है लेकिन उसमें वैसे वर्ड नहीं यूज करना है, एक माइल्ड वर्ड्स यूज करना है, तो उसे क्या बोलते हैं? यूफेमिज्म, यूफेमिज्म, ठीक है। फिर है troops trained for being dropped by parachute, तो उसे क्या कहते हैं? पैराट्रूप्स, पैराट्रूप्स, ठीक है। और भी ढेर सारे वीडियोस मैं अपलोड करने वाली हूँ इंग्लिश से रिलेटेड। Thank you everyone.